अंजिना जी तो एकदम first choice थी क्योंकि उनका जो look है वो मेरी मा की तरह है और मैंने अंजिना जी को बोला भी था मैंने कुछ नहीं किया जो भी हुआ मेरे मामी पापा ने मुझसे करवाया है क्योंकि वो लोग ठे ही ऐसे इंसान मैंने दोनों जन को जानती हूँ बट इतना अभी मिल नहीं पाई हूँ दोनों लोगों से अंजिना जी या देव भाया या सुसील सिंग भाया सबने अपने अपने रोल को बखू भी निभाया है अच्छे एक्टर है पवन भाया भी और केसारी लाल जी भी तो हम नमस्कार मैं हूँ गीता सिंग और आप मुझे देख रहे हैं देसी भारत में बेस्ट आफ लग फो डेसी भारत थैंक यू गीता जी पहले तो आपना स्वाज़त हैं देसी भारत में थैंक यू पहले तुना आपको हैट्स आप कहना चाहूंगी आप अपने पिता जी पे बायोपिश बना रही है उनके संधर्श की कहानी लोगों तक पहुंचा रही है क्या कहना चाहेंगी थौट कुछ नहीं था मुझे अपने पिताजी पे मतलब लोगों तक पहुंचा ना ये तो एक सूरज को दिया दिखाने जैसा है अल्रेडी लोग उनके बारे में बहुत कुछ जानते लेगिन मैं चाहती थी कि जो नई जेनरेशन आ रही है जो वो जा से और उनको एक सद्धांजली देने के लिए मैंने सोचा कि एक बायोपिक बनाऊ और देव सिंग और अन्जिना सिंग को कास्ट करना क्या हो पहले चोईस है इस क्यारेक्टर के लिए अन्जिना जी तो एकदम फर्स्ट चोईस थी क्योंकि उनका जो लुक है वो मेरी मा की अन्जिना जी को बोला भी था कि जब भी मैं मुवी बनाऊंगी 101 पहला चांस में आपको ही दोंगी देव सिंग जी जो है उनके लिए मेरे लोगों ने उदे भाया जो मेरे क्रो को प्रोडूसर है उन्होंने मैं फिल्म इंडेस्टी के में बहुत लोगों को नहीं जानती दी भोजपूरी इंडेस्टी से तो उदे भाया ने और हमारे डारेक्टर धीरज पंडी जी ने देव भाया का नाम सुझाया कि वह बहुत अच्छे एक्टर है तो इसलिए फिर उनको अपने इंस्टर्ग्राम पर काफी मतलब सिम्लारिटी इंग्ली सारी है एसे लग रहे जी आपके जब उनको उस लूप में देखा तो आपका रियाक्शन क्या था डेफिनिटी आप थोड़ा एक्मोशनल तो होई होगी वह तो सही बात है कि वह लोग एकदम मतलब हम तब छोटे थे तो इतना ध्यान नहीं था लेकिन जब देव भाया और एंजिनर सिंग को दे आप एकदम बाबू रामनिवाद सिंग जैसे ही दिख रहे हैं तो सुनके बहुत अच्छा लगा कि हमारा मतलब कहीं न गई हम एक परसंट सफल हो गए अपने काम में जब आपने ये रिसाइड किया कि आप जो तो इनको बनानी है तो किनको लोगों ने आपको सपोर्ट कर आपके फामली जो है उनका क्या कुछ रियाक्शन का पैला मेरे पिता जी जो है दो सेकेंड जनुरी दो हजार बाइस में हम लोगों से दूर चले गए तो ऐसे घर पे बैठी थी तो मैंने अपने ब्रेदर को बोला कि मुझे कुछ करना है फिल्म लाइन में तो उसने बोला सही बात है और मेरा पुरा परिवार मेरी बहने हैं मेरे जितने भाइ हम जॉइन परिवार हैं सबने मेरा भरपूर साथ दिया मेरे हज्बंड सबने साथ दिया तभी आज यह movie सुटिंग जिसकी कम्प्लीट हो चुकी है सिंग साफ दराइजिंग और अंजना सिंग अगर में बात करो तो वह आपकी तारिफ को करते रहे नहीं था देथी उस चीज के लिए तो आपको अप्रिशेट किया है कि आप बायोपिक बनाए अपने पिता के ऊपर लेकिन एज कि ऐसे इंसान हम अपने आपको भागे साली समझते कि हम उनके बच्चे बनके पैदा हुए इस जनम में और उन्हों ने जो हम लोगों को बड़ा किया है जिस जंग से सबके साथ प्यार से रहना लोगों तो बस लोग उसी को एप्रिशेट कर रहे हैं और कोई बात नहीं है जी लाइन अप है एडिटिंग शुरू हो चुकी है और मॉस्ट हम मार्च में मुवी लास्ट हम रिलीज कर देंगे फ्लोर पर आजाएगे तो यूपी और भिहार में तो रिलीज होगी ही मुंबई में भी जहां पर नौर्थ इंडियन कमिनिटी जादा है हम सोच रहें कि हम वहां पर भी रिलीज करें और जैसे ही हमारी एडिटिंग कंप्लीट होगी फिर हम हमारी जो टीम है बैट के डिसाइड करेंगे कि प्रमोशन कैसा करना है और क्या करना है उनकी एक ही चीज है गलत मत करो गलत नहीं करोगे तो लोगे से डरने की जिरुवत नहीं होगी लोगों को बहला करो बस जो उन्होंने हम लोगों को सिखाया है बस हम उसी पर चल रहे हैं और समा सेवा करो बस आगे अब जब इस लाइन में आ गई तो आगे फिर बढ़ना ही बढ़ना है पीछे मूड के तो देखना नहीं सेकेंड मूवी भगवान कहां है तू मार्च फर्स्ट वीक में आ जाएगी लाइन अप है मैंने दोनों जन को जानती हूं बट इतना अभी मिल नहीं पाई हूं दोनों लोगों से इन फैक्ट भोजपूरी में रवी भाईया तो मेरे भाई है और मनोज भाईया निरहुआ जी सब बहुत करीब हैं लेकिन पवन भाईया के साथ भी और जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे तो लोगों के साथ काम करते ही जाएंगे जरूर इसमें कोई बुराई नहीं है अगर हम मारे पास कोई अच्छी स्टोरी आई तो हम जरूर काम करेंगे किसको ऑन नहीं के साथ परीया अच्छी नहीं डीवहत जल्दी हो जाएंगा जैसी जो स्टोरी आई हम अच्छी स्टोरी पे काम करना पसंद करेंगे और अच्छे एक्टेर हैं पवन भेया भी और केसारी लाल जी भी तो हम बहुत जल्ड अच्छी मूवी उनके साथ भी करेंगे अच्छा फिल्म की अगर मैं बात करूं तो फिल्म की शूटिंग जिसकर के से चली है लोकेशन वाइज क्या कुछ कैसा होने वाला है दर्शकु कहां कहां का लोकेशन देखने को मिलेगे तो आपने बता लिया आपके गाउं में होनी शूटिंग करेंगे और जैसे जैसे हम और आगे बढ़ते हैं अभी क्योंकि हम नए हैं इस फिल्म में तो बहुत जल्दी कुछ बहुत बड़ी-बड़ी बाते करके और बाद में कुछ नहीं करना वो उस पर मैं यकिन नहीं करती हूं मेरा यह है कि हम काम करते जाएंगे और जैसी स्टोरी की डिमांड आएगी जहां सुटिंग करना होगा हम ज़रूर जाएंगे यादे यादे तो बहुत सी है अब यादों की पूरी किताब खोलूं तो आपको इंटर्व्यू दो तीन दिन लग जाएगा करने के लिए इस लिए इस पर तो मुवी जब रिलीज होगी तो हम बात करेंगे ही करेंगे जरूर करेंगे क्योंकि अभी यादों का पिटारा खोला तो फिर मेरे आसू अपने आप निकलने लगेंगे जो मैं नहीं चाह रही हूं आम से खास बन गए उनकी एक स्टोरी है हर किसी को हर जो मतलब संगर्ज करने वाले लोगों को लगेगा कि यह स्टोरी उनहीं की है तो ऐसी मूवी जो बनी हुई है मैं बहुत तारीफ नहीं करूँगी तारीफ आप लोगों को करना है यह मूवी आपके हवाले है अब आप अपना प्यार दीजिए बस मैं यहीं बूलाए इस तरह के का अच्छी कहानी अच्छी फिल्में क्या क्या जाए एक साफ सुतरी अच्छी कास्टिंग आपने कापी अच्छी जी जी और फैंस की लिए क्या नसेज देंगी जो देव से अंचना को देख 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 अच्छी जी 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 बहुत जल्द आप लोगों को ऐसा नहीं लगेगा कि आप लोग कोई मतलब क्या बोलते हैं कि अपना पैसा और वक्त दोनों बरबाद करें ऐसा नहीं लगेगा अंजिना जी या देव भाया या सुसील सिंग भाया सबने अपने अपने रोल को बखु भी निभाया है और ब अपना अपना काम बहुत जीजान से किया है किसी को कुछ बो सबने अपनी मूवी समझ के काम किया है तो प्लीज इस मूवी को देखिये बस आप लोगों से यही रिक्वेस्ट है सबसे अच्छा टाइटल इससे अच्छा टाइटल कोई हो ही नहीं सकता है सिंग साख दराइजिंग और हमको लक्यली फर्स टाइम में हमको इंपा से रिजिस्ट्रेशन में मिल गया इसी नाम पर तो कहीं नहीं सब चीज हमारे फेवर में चल रही थी और सब अच्छा हो रहा है बस आगे अब दर्सकों से रिक्वेस्ट से कि वो भी कुछ अच्छा ही करें जरूर होगा अब इसी बात के परसे हैं आपको आपको रही सारे शक्ताना है और कि जो ओडियन्स पहां ने के तो इमोशनल रोकर इंस्पाइड होगे है तेंक यू थैंक यू थैंक यू